है गाइज वेलकम तो मैं चैनल दिस शर्मिष्ठा चाटर जी फ्रॉम दे रेंबो गल्स तो गाइज आज मैं बनाने वाली हूं पेपर पर्स वो भी बहुत ही तरीके से और एकदम बहुत ही अच्छा तो आई ये बनाते हैं तो गाइज ये चैनल मैंने आज ही बनाया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल प्रेस्टा बेल आइकन so today I am making paper bag handbag means that paper handbag and paper purse see this I have made from paper मैंने इसमें रेंबो गर्ल्स इसले लिखाया ना यह कि गर्ल्स का मतला दिमाग ज्यादा रहता है क्राफ्ट की तरफ और बॉइस लोग इतना नहीं करते तो इसले मैंने ऐसे लिखाया so guys for this you need a four size papers or a five size papers I have a five size papers so I am making it from a five size paper see I am having many of them a five size paper so we are starting now and for this you need transparent tape glitter tape and plus one more glitter tape and on this video no carbon sheet will be there okay because carbon sheet बहुत रियर हो जुका है अब so चलिया अब बनाते हैं so guys for it एक ठो पेपर लीजे and then fold it like this and then इधर इधर जो है यह यह देखिए इधर आपको tape लगा दे रहा है और glue so guys मैंने tape लगा दिया है यहां पे और अब आपको जो करना है वो है इधर से आपको tape लगा देना है और इधर से भी so guys हमने तीनों तरफ से जो है tape लगा दिया है तो अब हमें क्या करना है जिस तरफ से हमने first time tape लगाया था उस तरफ से हमको cut कर देना है यहां से ले के पूरा वहां तक just because की tape इसले लगाया था क्योंकि वहां पे hard हो जाएगा और आपको open करने में तोड़ी दिक्कत नहीं होगी और वो फटेगा भी नहीं आप देख सकते हैं अब यह अंदर से open हो जा रहा है अच्छे से तो अब हम इसका cover बनाएंगे कवर के लिए मैंने यहां पे लिया है बहुत ही लंबा सा पेपर सो अब यह लंबा सा पेपर होगा तो अब हम यह जो बैग हमने अभी अभी बनाया है उसको हम इस लंबे से पेपर के ऊपर ऐसे रखेंगे और यह जो open वाला भाग है यह नीचे की तरफ होगा और ताकि यह open भी हो सके और देखिए close भी हो सके मैं थोड़ा long बनाऊंगी इस बार मैं थोड़ा इसको fancy बनाऊंगी सो देखिए पेपर की एंड यहां पे है सो हम एकदम यहां पे रखेंगे अपने बैक को और टेप से पीछे से इसको हम चिपका देंगे ऐसे कर लिएंगे कर देखिए ऐसे करके हमने टेप किया था इसलिए यह थोड़ा हाड है देख लीजे तो अब देखिए पीछे से ऐसा हो किया होगा आपका भी सो बहुत लंबा पेपर है आपको क्या करना है यह जो है इसको ऐसे करके फोल्ड कर देना है और फिर इसको हमें यहां से कट करना है यहां से हम कट कर दे रहे हैं देखिए गाइस यह देखिए हमने जो यहां पर शुरू शुरू में फोल्ड किया था अगर आपने देखा नहीं होगा तो आप फिर से देख लगता है वीडियो तो यहां पर हमने फोल्ड किया था इसलिए ताकि हम यहां तक ऐसे काट सकें देखिए मैं आपको काट के दिखाती हूं एक सकेंड सी ऐसे हमको काटना है एक दम ठिक है देखिए बहुत टाइम नहीं लगता है सो गाइज आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यानि 123 123 यूनिट्स यानि तीन तीन के बाद हमको तोड़ा सा छोड़ देना है ताकि तोड़ा और स्टाइलिश लगे तो इसमें थोड़ा सा टेप पी लपा दिया है तो इस इस पेपर जिसको हम रोल करेंगे सो गाइज आप मुझे जो भी चैलन्ज होगे मैं वो करके दिखाओंगी मुझे कमेंट डाउन करिएगा जरूर सो देखिए गाइज यह पेपर हमने रोल करके प्रेस कर दिया था और अब हम इसको हाफ में कट करेंगे देखिए हमने हाफ इसको कर लिया है तो अब हाफ में हम इसको काट लिए और ध्यान रखिएगा कि आप इसको स्क्वार शेप में ना काटे इसको हमें रेक्टैंगल शेप में काटना आए मैंने काट लिया है तो यह वाला पार्ट में लूँगी और मैं इसको रोल करूंगे जैसे किया था मैंने और मैं इसको बहुत ही ज्यादा पतला करके रोल करने वाली हूं हम ऐसे रोल कर देना है इसको थोड़ा हम थोड़ा सा अच्छे से प्रेस कर देंगे रोल करते में तो देखिए यहां पर हम टेप लगा देंगे देखिए टिप इस पर हम लगा देंगे और फिर इसको हम अच्छे से प्रेस कर देंगे एंड इधर से भी प्रेस कर देंगे देखिए हमने नीचे से अभी तक टेप नहीं लगाया यहां पर तो यहां पर अब हम टेप लगाते हैं टेप लगाने के बाद अब हम ऐसा ही फिर से एक और बना लेंगे सो जो आधा पीस हमने लग दिया था उसी में हम फिर से बनाएंगे देखिए हमने बना लिया है सो अब यह दोनों के उपर की पार्ट में हम लोग कस करके टेप लगा देंगे अब मैं ग्लीटर टेप इसके उपर लगा दूंगी ब्लू वाला हमने ब्लू टेप भी लगा दी और अब हम सिल्डर टेप भी लगाएंगे लगा दिया है एक्चलिए ना मेरे गर में डॉग से इसलिए आपको आवाज आ रही होंगी तो देखिए यह हमने ऐसे जोड दिया है देखिए यह लंबा है बहुत अब हम इसको ऐसे करके रख देंगे और इसको बराबर कर देंगे बराबर कर दिया है हमने तो अब मैं इसको ऐसे करके रखूंगी और अब हम अपना परस इधर लगाएंगे और टेप से अच्छे से टाइट कर देंगे तो इस तरफ हमने देखिए बना दिया टेप लबा दिया है अब हम इसको एक और बार टेप लगा देंगे जस बिकाज की ये थोड़ा अच्छा रहेगा और अब हम सिल्वर और ब्लू टेप लगाएंगे तो हमने लगा दिया है नाउ इविल डेकोर इट लाक दिस आइवल डेकोर इट दिस इस ओल्ड आइव डेकोरिंगे पू़ करता है ट लौ इपार ट वेचता है अच्छा इपड़ा जिए नाईकम रिए लगाएंगे कर दो आईज है सब्सक्राइब गार डेक्दार बार मिलेकर प्स्तारे ट आईए